सैयद जफर इस्लाम, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री कोविड पॉजिटिव, पूर्व मुख्यमंत्री कोविड पॉजिटिव, अस्पतालों के बाहर लाइनें लगी हैं। हालात यह है कि परिवार के लोग अपने बुजुर्गों को गाड़ियों के अंदर ऑक्सीजन के सिलेंडर मास्क लगाकर बैठने को मजबूर हैं, क्योंकि अंदर जगह नहीं मिल रही। Break the chain की जरूरत तो उत्तर प्रदेश को भी है। क्या वहां भी लॉकडाउन होगा?
देखिए रोहित जी, इस बात की जानकारी जैसे आपको महाराष्ट्र सरकार ने दी, उसी तरह से उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की सरकार भी अगर ऐसा कुछ करेगी तो उत्तर प्रदेश की सरकार आपको इसकी जानकारी देगी। लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि आज जिस हाल, जो हालात बने हैं उस हालात की समीक्षा चाहे वो मुख्यमंत्री आइसोलेशन में हो, लेकिन वो हर वक्त कर रहे हैं, अधिकारियों से वो फोन पे टच में है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात कर रहे हैं और जो सही कदम उठाने होंगे वो जरूर उठाएंगे और उठाए भी जा रहे हैं। लेकिन जहां तक लॉकडाउन, देखिए कंप्लीट लॉकडाउन जो है वो शायद उसके आपने देखा है कि जो मार्च में किया था वो पहले लॉकडाउन था, उसके एडवांटेजेस भी हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं, उसके प्रोज भी हैं, कॉन्सिक्वेंसेस भी हैं। जाहिर है कि जब आदमी अननोन चीज से टैकल कर रहा है तो उस वक्त उसकी भूमिका दूसरी होती है, और जब आपको मालूम है कि आप कोरोना वायरस से डील कर रहे हैं और इसके इंपैक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, तो जाहिर है complete lockdown is not a solution, बल्कि जो सही कदम है वो सरकार उठाएगी और उसकी समीक्षा भी कर रही है। लेकिन मैं आज इस ये नहीं कह सकता कि इस, अ, कौन कंप्लीट लॉकडाउन होगा या नहीं होगा या पार्शियल लॉकडाउन होगा। इतना जरूर कह सकता हूं कि सरकार सही फैसला उठाएगी, लेगी, ताकि जो नागरिकों को किसी तरह का असुविधा ना हो और जो छोटे-छोटे जो, जो, अ, अ, जॉब पे लोग हैं उनको भी किसी तरह की असुविधा ना हो।
महाराष्ट्र की सरकार ने सही फैसला किया है आज रात आठ बजे से जो लागू होना है।
देखिए, महाराष्ट्र की सरकार ने जो फैसला किया है उसकी, उसका रिजल्ट जो है महाराष्ट्र की सरकार को ही भुगतना पड़ेगा। इसलिए कि मैं ये कहना चाहता हूं कि देखिए, कोई भी सरकार अगर लेती है फैसला तो उसका एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज दोनों वो, दोनों को वो टेस्ट करती है, पहले समझती है उसके बाद लेती है। लेकिन चूंकि महाराष्ट्र में रेट बहुत ज्यादा है, बहुत तेजी से जो है संक्रमण, संक्रमित हो रहे हैं लोग, इसलिए उन्होंने जो फैसला लिया है उससे उसको उसके एड-, एड-, जो है प्रोज एंड कॉन्स देख के लिया उन्होंने। अभी इस पे मैं कोई टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, इसलिए कि स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट का।
सर मैंने तो यह पूछा कि आप उसको सही मानते हैं या गलत मानते हैं?
देखिए, इसीलिए कह रहा हूं कि वो जितनी छोटी-छोटी डिसीजन, जो छोटी-छोटी डिसीजन है वो, वो देखिए उद्धव ठाकरे को पुकार रहे हैं।
जफर
भाई मैं आपके बारे में नहीं कह रहा हूं, मैं अभी आपकी सरकार के बारे में कह रहा हूं, क्यों पुकार रहे हैं आप मुझे? मैं ये कह रहा हूं कि देखिए उन्होंने जो फैसला लिया है वो सही लिया है गलत लिया है वो बाद में पता चलेगा, लेकिन इतना जरूर है कि लोगों को लो, लेकिन इतना जरूर है कि जिस तरह का लॉकडाउन किया उससे लोगों को नुकसान जरूर होगा।
सपोर्ट करते लॉकडाउन जब क्या बोल रहे हो?
इस, पार्शियल लॉकडाउन जो है आज की स्थिति में, चूंकि
जफर साहब, नुकसान तो तब भी हुआ जब देश में लॉकडाउन हुआ था, नुकसान तो लोगों को तब भी हुआ, नौकरी तब भी गई, लेकिन तब आपने भी कहा ना कि ब्रेक का चेन जरूरी है।
आपको मैंने इसलिए कहा रोहित जी, फर्क है, फर्क,
अब सवाल मेरा केवल यह था कि क्या आप उसके साथ हैं या आप उसके खिलाफ हैं?
फर्क, फर्क दोनों में तो
आप उसमें कह रहे हैं कि भुगतेंगे तो यही भुगतेंगे।
वही नहीं बता रहे ना,
नहीं, मैं देखिए,
जाहिर सी बात है, जिस सरकार ने फैसला लिया या जो सरकार फैसला लेगी उसके कॉन्सिक्वेंसेस वही देखेगी।
वही नहीं बता रहे।
लेकिन आप बतौर विपक्ष महाराष्ट्र में, क्योंकि उत्तर प्रदेश में तो आपने कहा योगी जी बोलेंगे जो बोलेंगे, मैं नहीं बोल सकता। महाराष्ट्र में आप विपक्ष में हैं, आप वहां के इस लॉकडाउन के फैसले पर क्या कहते हैं?
और
क्योंकि और राज्य अब उसी से आगे क्यों लेंगे?
नहीं देखिए, फैसला नहीं, जिस तरह का फैसला लिया उन्होंने वो अपने आप को बचाने के लिए फैसला लिया है, इसलिए कि लोग बहुत संक्रमित हो रहे हैं। लेकिन जो पहले उन्होंने करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया।
इससे पहले जब देश ने लॉकडाउन किया था तो अपने को बचाने के लिए गया था, लोगों को बचाने के लिए किया था?
रोहित जी एक मिनट आप जरा सुनिएगा मेरी बात, हम तीसरी बार इस बात को रिपीट कर रहा हूं। पहली बार जब लॉकडाउन हुआ था तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उस वक्त जब लॉकडाउन किया था तब अननोन चीज से हम डील कर रहे थे। उस वक्त किसी को दुनिया में मालूम नहीं था कि इस कोरोना वायरस का इंपैक्ट क्या हो सकता है और किसको कैसे डील किया जा सकता है।
लॉकडाउन तो जरूरत है या नहीं है कोरोना?
अरे चुप रहिए ना, दो मिनट बाद आपको बोलने का मौका मिलेगा तो बोल लीजिएगा, मैं शांति से सुनूंगा। कहे इतना बेचैन क्यों हो रहे हैं? लेकिन जिस तरह के लॉकडाउन उस वक्त जरूरी थे, आज इस तरह के लॉकडाउन जरूरी है, मुझे नहीं लगता ऐसे लॉकडाउन जरूरी है।
अरे बेतुकी बात क्यों कर रहे हैं?
इसलिए कि इसलिए कि इस कंप्लीट लॉकडाउन से
चलिए, इन्होंने बोला ना लॉकडाउन जरूरी
तो क्या मैं आपकी
आम नागरिक जो
नहीं है।
बातों से यह समझूं कि जहां जहां आपकी सरकारें हैं वहां उत्तर प्रदेश में भी अगर हालात इस तरीके के हो गए हैं आज, तो वहां लॉकडाउन की स्थिति आप लोगों के रहते कम से कम आप नहीं आने देंगे।
गरीब तबका है उसको नुकसान।
वापस आऊंगा आपके पास बात करने के लिए। कांग्रेस पार्टी से राधिका, अब आपके पास आ रहा हूं। दिल्ली में पिछले 24 घंटे में महाराष्ट्र मुंबई के मुकाबले, जो देश की आर्थिक राजधानी है, दो गुने मामले आए हैं। क्या आपको लगता है कि आने वाले कुछ दिनों में दिल्ली में भी लॉकडाउन की स्थिति आ सकती है, उत्तर प्रदेश में भी लॉकडाउन की स्थिति आ सकती है?
रोहित जी, पूरे देश में हालात बहुत भयानक है, चाहे दिल्ली हो जहां पे 90% हॉस्पिटल्स में बेड अवेलेबल नहीं है, सिर्फ 70 हॉस्पिटल ऐसे हैं जहां, मतलब 70 हॉस्पिटल तो ऐसे हैं जहां पे आईसीयू भी अवेलेबल नहीं है, वेंटिलेटर भी अवेलेबल नहीं है। उत्तर प्रदेश में हालात ऐसे हैं कि वहां के डीएम स्वयं कह रहे हैं लखनऊ के कि लोग सड़कों पे आके मर रहे हैं। अगर डीएम ये आके बोल रहे हैं तो आप सोचिए कितने बुरे हालात होंगे। लेकिन सरकारें क्या कर रही हैं? सो रही हैं। वो बहुत व्यस्त है दूसरे राज्यों में जाके चुनाव प्रचार करने में। मुख्यमंत्री दिल्ली के हैं पर उनको ज्यादा जरूरत है कि वो जाके रैली सूरत में करें या पंजाब में करें। मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, लेकिन वो आपको असम में भी मिलेंगे, वो आपको कर्नाटक में भी मिलेंगे, वो हर जगह जा रहे हैं। अपने प्रदेश में क्या हो रहा है कोई नहीं दिख रहा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री है तो वो कहते हैं जाके गंगा स्नान कर लीजिए, आपको कोरोना नहीं होगा। इस तरीके के मुख्यमंत्री है जो ये कह रहे दोस्त लोगों को कि आप जाके स्नान कर लीजिए। आप क्या बिल्कुल ही हिंदुओं को मूर्ख समझ बैठे हैं? हिंदुओं के नाम पे आप वोट मांगते रहे, मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट मांगते रहे, हिंदुओं के आप आ, आ, उनके साथ खेलते रहे हिंदुओं के साथ, और अब आप बोल रहे हैं कि आप जाके गंगा स्नान कर लीजिए, आपको कोरोना नहीं होगा। वहां के डीजीपी कहते हैं अरे यहाँ पे कोरोना नहीं होगा।
वहां पे हवा खुली है, पानी बह रहा है, इसलिए कोरोना नहीं हो सकता। सबसे पहले तो ये लोग जो बैठे हुए हैं गद्दियों पर, जो हर चीज का मजाक बना रहे हैं, इनको अपने पदों से इस्तीफा देना चाहिए। ये अभी तक नहीं समझ पाए हैं खुद कोरोना से संक्रमित होने के बाद। और ये भी हमने देखा उत्तर प्रदेश में जब एक अखाड़े के महंत को कोरोना हुआ तो अखिलेश यादव उनके कोरोना होने के बाद उनसे मिलने जाते हैं। बिल्कुल ही मजाक बना दिया। किसी को कोई फिक्र नहीं है कि जनता सड़क पे मर रही है, त्राही त्राही मची हुई है। उत्तर प्रदेश में पंचायती चुनाव हो रहे हैं, एक के ऊपर एक लोग चढ़ रहे हैं बैंक के ऊपर पैसे जमा करने को, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा।